बच्चों, क्या हाल चाल। मैं हूँ पीयूष भारती, आपका सारथी, और आप देख रहे हैं वीलो। आज की क्लास में हम लोग मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस पढ़ने जा रहे हैं। किसका? Print culture and nationalism का। तो आप लोग को पता होना चाहिए कि print culture and nationalism Bihar board का चैप्टर है ये, ठीक है, बिहार बोर्ड का चैप्टर है। तो यहाँ पर हम लोग चैप्टर नंबर 8 है, लास्ट चैप्टर इस History का पढ़ने वाले हैं। उसके बाद हम लोग डिजास्टर मैनेजमेंट को पूरी तरह से कंप्लीट करने वाले हैं, ठीक है। इस लेक्चर के बाद हम लोग डिजास्टर मैनेजमेंट को करेंगे, ठीक है। चलिए तो हम लोग बिना देरी के कि नेक्स्ट क्लास में करते हैं, आ, आ, क्लास को आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। तो हम लोग इसमें जानना है कि हमको कि यहाँ पर पहले तो नोट्स कहाँ मिलेंगे सर, इसके बहुत प्रॉब्लम होता है नोट्स ढूंढने में आप लोग को। तो नोट्स ढूंढने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं लेना है, बस आपको एक ऐप डाउनलोड करना है जिसका डिस्क्रिप्शन में आप लोग को लिंक मिल जाएगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको उस लिंक पर क्लिक करके आप वो ऐप को डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद और आप लोग जैसे ही वेबसाइट पर भी, अगर आपने वेबसाइट देखा हो तो ठीक है, नहीं तो फिर मैं ऐप के बारे में फिर आपको एक इंट्रोडक्शन वाली क्लास भी बत-, बना दूंगा, ठीक है। ऐप इंट्रोडक्शन में कि ऐप में कैसे कैसे क्या क्या काम होते हैं, ठीक है। चलिए तो अगर आप लोग समर्थ हैं मेरे साथ तो प्लीज़ स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। आज एकदम बेहतरीन सी क्लास होने वाली है print culture and nationalism पर। सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं कि आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं। आज हम लोग सब्जेक्टिव प्लस ऑब्जेक्टिव करने वाले हैं। क्या करने वाले हैं? Subjective plus objective. Sir किसका सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव करेंगे? बच्चे लोगों एकदम सिंपल, चैप्टर 8 नंबर History का करने वाले हैं। क्या करने वाले हैं? चैप्टर 8 History का। इस क्लास में हम लोग चैप्टर 8 History का बिहार बोर्ड का सब्जेक्टिव प्लस ऑब्जेक्टिव करेंगे। बोले तो सिंपल लैंग्वेज है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। जो भी इस चैनल में नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, और जो पुराने हैं वो लाइक करें, नए भी हैं लाइक करें। चलिए तो अपनी पहली क्वेश्चन आती है कुछ इस तरह से। एकदम आप लोग का क्वेश्चन दिया हुआ रहेगा, आप लोग को एकदम बेहतरीन तरीके से पढ़ना है, ठीक है। चलिए पढ़िए क्वेश्चन को, मैं ज़रा सा टाइम दे देता हूँ आपको। Who said printing is the greatest gift given by God, the greatest gift. अच्छा, कौन कहा था कि प्रिंटिंग जो है वो एक ग्रेटेस्ट गिफ्ट है? प्रिंटिंग जो है वो एक ग्रेटेस्ट गिफ्ट है, किसके द्वारा? हमारे भगवान के द्वारा।
किसके द्वारा दी गई है? भगवान के द्वारा। तो कौन कहा था ये? तो आप लोगों को पता होना चाहिए, ये प्रॉफेट मोहम्मद ने कहा था, ठीक है। आगे चले, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वेयर वाज प्रिंटिंग इन्वेंटेड? तो प्रिंटिंग कहाँ इन्वेंट हुआ? जहाँ पर पेपर इन्वेंट हुआ। पेपर कहाँ इन्वेंट हुआ? पेपर चाइना में इन्वेंट हुआ। तो हमारा प्रिंटिंग भी कहाँ इन्वेंट होगा? चाइना में सर। चलिए टिक मारिए, क्वेश्चन बहुत जगह पूछा है, two thousand twenty, two thousand twenty two, है ना। Which governor general of India is known as the liberator of India newspapers? कौन सा गवर्नर जनरल जो है वो आपका इंडिया का लिबरेटर ऑफ इंडिया न्यूज़पेपर से जानता है, जाना जाता है? कौन सा गवर्नर जनरल है? तो आप लोगों को पता होना चाहिए इसका आंसर क्या होना है होगा। इसका आंसर क्या होगा जल्दी बताइए आप लोग। विलियम बैटनिक होगा। क्या होगा? विलियम बैटनिक। आगे चलें, मार्टिन लूथर कौन थे? तो एक फिलोसोफर थे, पॉलिटिशियन थे, रिलीजियस रिफॉर्मर, सोशल रिफॉर्मर। तो वो एक सोशल रिफॉर्मर थे, ठीक है। आगे चलें, next question, Rousseau was the philosopher of. Rousseau जो है वो फ्रांस के फिलोसोफर था, फ्रांस का, ठीक है। कहाँ का था? फ्रांस का। Gutenberg was born in, Gutenberg Germany में बॉर्न हुआ था, है ना, जिन्होंने प्रिंटिंग मशीन का इन्वेंट किया था। Who started the publication of Hindustan Review? तो हिंदुस्तान रिव्यू का किसने किया था पब्लिकेशन? हमारे रामकृष्ण वर्मा ने किया था, ठीक है, रामकृष्ण वर्मा ने। Was invented in country, paper was invented, तो पेपर कहाँ इन्वेंट हुआ? चाइना में। हम लोग सभी जानते हैं कि चाइना में पहली बार पेपर बना था, जिसको आज हम लोग अपनी इंडिया, पूरी वर्ल्ड में, इंडिया नहीं पूरी वर्ल्ड में लिखते हैं, पूरी वर्ल्ड में लिखना चाहें, पूरी वर्ल्ड में यूज करते हैं, ठीक है, पूरी वर्ल्ड में यूज करते हैं, ठीक है। आंसर क्या होगा? चाइना। महात्मा गांधी एडिटेड, महात्मा गांधी कौन सा बुक को एडिट किए थे? ठीक है, तो इसका आंसर होना चाहिए यंग इंडिया, ठीक है, यंग इंडिया। चलिए, तो ऑब्जेक्टिव को टेन नंबर तक पहुंच चुके हैं। Which newspaper change their language overnight to avoid the vernacular press act? ठीक है, तो कौन सा न्यूज़पेपर जो है वो वर्निकुलर प्रेस एक्ट को चेंज कर देता है? तो इसका आंसर होना चाहिए आपको Hindustan Review, Hindustan Review. Which book did Gutenberg print first? तो कौन सा गुटनबर्ग प्रिंट किए थे? तो सबसे पहले वो बाइबल को प्रिंट किए थे, ठीक है। आगे चलते हैं। Who wrote the ninety five establishment? तो कौन लिखा था? तो हमारे मार्टिन लूथर किंग जो है वो नाइन्टी फाइव इस्टेब्लिश्ड को लिखे थे। Maratha newspaper was related to which language? तो हमारे मराठी को लैंग्वेज करते हैं, वो रिलेट करते हैं, ठीक है। चलिए, एडिटर ऑफ अमृत बाजार पत्रिका अमृत बाजार पत्रिका का एडिटर कौन है? तो हमारे राजा राम मोहन राय जो है वो अमृत बाजार पत्रिका का एडिटर है। 95 थीसिस किसने लिखा था? तो मार्टिन लूथर ने लिखा था। आगे चलते हैं। Who was the founder of Mirat ul Akhbar? Mirat ul Akhbar के फाउंडर के थे कौन थे? तो हमारे मनमोहन सिंह, मनमोहन घोष नहीं थे, खान अब्दुल गफ्फार खान थे, ठीक है। के ए जी एफ बोल सकते हैं, के जी एफ। तो ये तो हमको सुनने में के जी एफ जैसा लग रहा है। चलिए कोई नहीं, हम लोग इसको के ए जी एफ बोलेंगे ताकि याद रहने में ट्रिक रहे। के जी एफ ने किए थे मिरात उल अखबार का फाउंडर कौन थे? के जी एफ, ठीक। चलिए अच्छा, यहाँ सेवनटीन क्वेश्चंस थे जो हमारे ऑब्जेक्टिव में हैं। ऑब्जेक्टिव में इस चैप्टर से सेवनटीन क्वेश्चंस आ सकते हैं, ऐसे ऐसे क्वेश्चंस बनते हैं। अच्छा, आप लोग का इसका थ्योरी वाला पार्ट चाहिए तो प्लीज़ आप लोग कमेंट कर सकते हैं, ठीक है, कमेंट कर सकते हैं। उस कमेंट में मैं देखूंगा, अगर थ्योरी वाला पार्ट आपको चाहिए तो कमेंट करिए इस चैप्टर का, ठीक है, कमेंट करिए, ठीक है। उसके बाद हम लोग इसका थ्योरी वाला भी पार्ट बनाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। चलिए ऑब्जेक्टिव कर लिया, अब सब्जेक्टिव की है बारी। सब्जेक्टिव की है बारी। सब्जेक्टिव में क्या देखने वाले हैं? Short question answer. Short question answer के बाद लॉन्ग क्वेश्चन आंसर पर भी आएंगे, ठीक है, ठीक है। तो डिजास्टर मैनेजमेंट को ख़त्म करने के बाद हम लोग हिस्ट्री का लॉन्ग आंसर करने वाले हैं, ठीक है। चलिए, मनुस्क्रिप्ट क्या है, वाट इसका यूज़ क्या है। तो मनुस्क्रिप्ट क्या है इसके बारे में आपको बता दें, जो हाथ से लिखी जाती है बुक ना, वो मनुस्क्रिप्ट कहलाती है। और ये यूज़ कहाँ होती है? हिस्ट्री को लिखने में यूज होती है, ठीक है। आप लोग इसको याद रख लेना। देखो, आप लोग ने अगर राम सेतु मूवी देखा है तो हम लोग के लिए हिस्ट्री के लिए बहुत अच्छा मूवी है, आप लोग देख लेना। उसमें मनु स्क्रिप्ट का पूरी तरह से प्रयोग किया गया है। मनु स्क्रिप्ट का आप लोग को पता चल जाएगा कि मनु स्क्रिप्ट कैसा दिखता है, और उसमें राम सेतु मूवी बहुत इजी तरीके से देख सकते हैं आप लोग, ठीक है। चलिए चलिए, मनु स्क्रिप्ट बहुत अच्छी तरह से दिखता है उसमें। मनुस्क्रिप्ट क्या होता है? जो हाथ से लिखा हुआ बुक होता है ना, उसे हम लोग कहते हैं hand written book, hand written. चलिए आगे चलें। Printing press reach Europe. Europe में प्रिंटिंग प्रेस कैसे पहुंचा था? 1295 में टेक्निक जो था वुड ब्लॉक का, वो बहुत डेवलप हो रहा था, जो चाइना से इटली लाया गया था by Marco Polo. Due to which the technique of wood block printing developed in place of handwritten manuscript starting from Italy. This technique spread to other parts of Europe as well. तो कैसे आया प्रिंटिंग प्रेस? सबसे पहले जब वुड ब्लॉक प्रिंटिंग बढ़ रही थी तब चाइना में, अच्छा इसको हम क्लियर कर देते हैं एक बार, ताकि आप लोग को आसान रहे पढ़ने में, ठीक है। चलिए इसको हम जरा क्लियर कर देते हैं। यस, टेक्निक जब वुड ब्लॉक का बढ़ रहा था प्रिंटिंग का, तब चाइना से इटली लाया गया, किसके द्वारा? मार्को पोलो के द्वारा। और इस टेक्निक को हम वुड ब्लॉक प्रिंटिंग डेवलप्ड कहते हैं, जिसको मनुस्क्रिप्ट से बदला गया। उसके बाद इटली में इसी तरह से स्प्रेड हो गया यूरोप में, ठीक है। समझ में आया आप लोग को? चलिए, Vernacular press act opposed by the Indians. क्यों क्यों वर्निकुलर प्रेस एक्ट अपोज्ड हुआ इंडियंस के द्वारा? क्योंकि ये जो था लॉर्ड लाइटन जो 1878 में वर्निकुलर प्रेस एक्ट को लॉन्च किए थे, इस एक्ट के अंदर इंडियन प्रेस जो है वो बैन हो रही थी और न्यूज़पेपर्स नहीं छप रहे थे, जिसके कारण से ब्रिटिश गवर्नमेंट के अगेंस्ट नहीं छप रहे थे, ठीक है। That's why Indians opposed it, ठीक है। इस एक्ट में था कि ब्रिटिश के अगेंस्ट आप लोग कुछ भी नहीं छाप सकते हैं, ठीक है। तो इसके कारण से वर्निकुलर प्रेस एक्ट को अपोज करने लगे इंडियंस। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुटेनबर्ग कैसे डेवलप किए प्रिंटिंग मशीन को? तो गुटेनबर्ग जो है वो डेवलप किए प्रिंटिंग मशीन को किसके बेसिस पर? ओलिव प्रेस मशीन, एक मशीन आता था उसे ओलिव प्रेस मशीन कहते थे, उसके बेसिस पर प्रिंटिंग मशीन डेवलप किया गया। और इस मशीन में एक लॉन्ग हैंडल रहता था जिसको मेटल शेप से बनाया गया था और लेटर्स के द्वारा जो बोल्ड कास्ट देता था, और इसका अरेंजमेंट जो था वो रोटेट दिस टाइप से कि उसे लिखा जाए और प्रिंटिंग प्रेस इस तरह से डेवलप किया गया था, ठीक है। आप लोग लिख दोगे इस क्वेश्चन को, कैसे लिखोगे? Gutenberg developed the printing machine with the base of the olive press machine. This machine had a long handle in which the metal shape of the letters was cast using a mould. ठीक है, तो मोल्ड के द्वारा कास्ट हो रहा था लेटर्स को, उसके बाद यही अरेंजमेंट से आपका प्रिंटिंग प्रेस डेवलप्ड हो जाता है। आगे चले, नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुटेनबर्ग कौन थे? गुटेनबर्ग जो थे वो मेंस सिटी जर्मनी में बॉर्न किए गए थे, लैंडलॉर्ड फैमिली में, जो एक प्रिंटिंग मशीन के डेवलपर भी कहलाते हैं, ठीक है। और ये जो print beautiful cheap and quick जो है यही ने बनाया है, और the credit for the invention of the printing press goes to Gutenberg, ठीक है। चलिए ये भी लिख देंगे आंसर, ये 2 नंबर का आएगा, एकदम बहुत ईजी तरीके से आप लोग को लिख देना है गुटेनबर्ग के बारे में। अच्छा, यहाँ पर हमारा चैप्टर ख़त्म होता है। इस चैप्टर में सब्जेक्टिव कितने थे बच्चे लोग, जल्दी बताइए, 5। ऑब्जेक्टिव कितने थे जल्दी बताइए, 17। और टोटल मिला के क्वेश्चंस कितने किए हम लोग ने, 22। और यही 22 क्वेश्चंस आप लोग के एग्जाम में इससे 22, अच्छा ऑब्जेक्टिव जो आता है ना इससे, इससे 2 मार्क्स का ऑब्जेक्टिव आता है, 2 मार्क्स या 3 मार्क्स में पूछ लिया जाता है कभी कभार, ठीक है। 2 मार्क्स या तीस, 3 मार्क्स में पूछ लिया जाता है, ठीक है, 2 या 3 मार्क्स में पूछ लिया जाता है।
ठीक है, तो इससे आप लोग क्वेश्चन को बढ़िया से पढ़ के जाना। प्रिंटिंग प्रेस वाला ये ज़्यादा कुछ नहीं है आप लोग को, और शॉर्ट में तो बहुत इजी तरीके से पूछता है। गुटेनबर्ग कौन थे और डेवलपर कैसे किए, बहुत इजी इजी क्वेश्चन है। वर्निकुलर प्रेस एक्ट अपोज क्यों हुआ, print culture, print press Europe में कैसे पहुंचा, यही सब कुछ है। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्लास में बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्लास में क्या पढ़ने वाले हैं, चैप्टर आउटलाइन एक बार देख लेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे डिजास्टर मैनेजमेंट का, क्योंकि हमारा History हो गया है कंप्लीट, जिसके कारण से हम लोग डिजास्टर मैनेजमेंट पढ़ने वाले हैं। डिजास्टर मैनेजमेंट इसका ऑल एमसीक्यू करेंगे इन वन शॉट और ऑल शॉर्ट क्वेश्चंस, क्योंकि इसमें तो हमारा लॉन्ग आता नहीं है। तो History हमारा कंप्लीट हो गया, डिजास्टर मैनेजमेंट और all MCQ all short question को कंप्लीट करने वाले हैं। तो फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट क्लास में जल्द ही। और आप लोग अगर नए हैं तो प्लीज़ से सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, क्योंकि इसमें English medium Bihar board में बहुत सारे चैप्टर आने वाले हैं अभी भी। ठीक है, तो मिलते हैं आपको, तब तक के लिए बाय बाय।